ग्यानवापी मस्जुद अंजुमन इंतजामिया कमिटी की याचिका साथ रूल 11 को खारीश करते हुए जिला जजज ने हिंदुपक्ष के दावे को सही ठहराया और कहा कि यह वाद सुनवाई योग्य है अब इस मामले में अगली सुनवाई 22 सितंबर को होगी जिला जजज क कि फैसले के बाद अब इस मामले की सुनवाई सुप्रीम कोट में होगी इस फैसले के सुनवाई के मामले को लेकर रामनगरी के संतों ने स्वागत किया है हनुमान गड़ी के पुज़ारी राजुदास का कहना है कि देश में समयधानिक क्रांती की जरूरत है समयधान में आ पक्ष की दलील थी कि उसको खारिच किया है और हिंदु पक्ष की दलील को रखा है और आशा है कि अगली तारीक तक इसका फाइनल रिपोर्ट हो जाएगा तो वहीं जगत गुरूर राम दीनेश अचारे ने वाराज शिश्रिंगार गौरी केस में कोड के फैसले को यतिहासि मुखलो की पर्मपराों का समापर होना चाहिए राजट्डी परंपरा की सथापना होनी चाहिए जो गानबापी के संबद में कोट ने आदेश पारित किया है कि उनको मुस्लिम पक्ष के जो दलील थी उसको खारिच करके और हिंदू पक्ष के दलील को सब्सक्रार किया है इससे आसा है कि अगले तारीख तक इसका फाइनल रिपोर्ट हो जाएगा, फाइनल आदेश हो जाएगा और जिसके फलत शुरूब भगवान कृष्ण के जन भूमी की इस प्रकार से चल लहा वैसे ग्यान भापी का है पहले ही शुरू-शुरू में विस हिंदू परिशन ने जो अंदोनन किया था कि हमको तीन मंदिर चाहिए कासी, मतुरा और अजुध्या, अजुध्या का फाइनल हुआ राम मंदिर भवदी बन रहा है और यह दोनों फाइनल के मरलब आदेश के करार पर हैं और सारे सबूत वह उपरसित हैं, निशित है कि यह ज्ञान बापी का भी आदेश हिंदू के पक्ष में हो जाएगा, तो तीन मंदिर जो भगवान शंकर का है वह बनने लगेगा, इसलिए ज्ञान बापी के संबन में जो भी कोट ने कहा है, वह स्वागत जोग है, धन्बात करता हूं कि उ मंदिर है, और मंदिर के पक्ष में ही होना चाहिए, इसलिए मुस्लिम पक्ष का जो दलिल था उसको खारिज किया, और हिंदू पक्ष को सुदकार किया, आगे तारिक पड़ी है, उस तारिक में पूर्ण दिया भास होगा, भास के बाद सबूत्य के आधार पर कोट निश् जानी है, उसको हटाना चाहिए, आप देखिये कि आज सोंबार है, भगवान भोले का दिन है, और आज की सुरवाद देखिये कि जो वर्षिप एक्ट का मामला दे कर, और मुस्लिम पच्छे काता था कि नहीं, यह अधिकार हिंदूों को नहीं है, इस कोट जाने का, इस जान भापी मामले पर कोर्ट के द्वारा आज आतिहासिक फैसला लिया गया, पूरा देश, पूरा समाज, आज इस बात के लिए प्रसनता व्यक्त करता है, कि जिस प्रकार से मोगलों के द्वारा इस देश में खड़ियमत्र करके हमारी जनास्था और हिंदू के केंद्रों को खंडित भी खंडित किया गया था, मुझे लगता है कि उसके पुनलुत्थान का समय आ गया है, और इसी पक्ष में आज कोर्ट ने जिस प्रकार से इस मामले को सुनवाई के लिए जया इमाना है, और मुस्लिम पक्ष के मामले को नरस्त किया है, यह स्वागत योग्य है, मुझे लगता है कि मुगलन के दर आस्थापित की गई परंपराओं का समापन होना चाहिए, और राष्टिय परंपरा की अस्थापना होना ही चाहिए, और भगवान भुले नात गवरी के साथ वहाँ विराजमान होंगे, यह संदेश पुरे देश में जाना चाहिए.